दरके और बुरा बाल्वाले पता नहीं का जितने नरसंगार उस जमाने में हुए, व भुरा बाल्वालों के साथ Shakti क्यों हुए, आजे अज भी नहीं, आज़ भी नहीं, आज भी भीशिव भी मैं होगी. अब पिछले ही चुनाव के समय क्या कहा था तेजस्वी जिने उसको उसी को दुरा के सुल देना बालूम चल जाएगा उन्हें साब कहा था मैं इनकी जरुवत नहीं है नमस्कार आप देख रहे हैं लाइब सिटीज और आपके साथ मैं हूँ वसी 2020 की सुरुवात हुई सुबारंब हुआ और जैसे ही 2020 की सुरुवात हुई बिहार की राजनीती में पोस्टर बार चिड़ गया एक तरफ जेडियू पोस्टर जारी रोज कर रही है तो पलट बार में आरजेडि भी पीछे नहीं है वो भी पोस्टर जारी कर रहे है और ये पोस्टर बार छिड़ चुका है उस बीज कोई मुद्दे की बात नहीं कर रहा जनता के हितों की बात नहीं कर रहा इसी मुद्दे पर हम बातचीत करने पहुचे हैं बीजेपी के मिलसी सचीदा नंध राई जी से और हम बात करेंगे कि इस बार का मुद्धा क्या है विधान सवाचुनान देखे जहां तक पुस्टर का सवाल है वसीम जी पुस्टर वही कह रहे हैं जो सच है जिस्ची तुप से जनता के सामने 15 साल बनाम 15 साल का प्रस्ट तो है जब इंडिया की सरकार आई थी तो उसमें बिहार कहां था और आज बिहार कहां है यह तुलना तो जनता करेगी हम करें और ना करें तो पुस्टर पर यह इशू आया है जैसे उदारान सुरू बता दूँ दोजार एक के सेंसस में को कि सेंसस के समय ही यह समाकड़े आते हैं बिहार में सक्षर्टा करीब करी 50% के आसपास था जिसमें मह बिलाओं कि सक्षर्टा अकेले 68 प्रत्सत होगे मैं डबल से भी ज्यादा अब 2021 मैं समझता हूं कि सथ प्रत्सत के आसपास होगी यह बहुत करीब होगी और उस समय चैलेंज यही था उसमें जो सकार आई थी सकार के सामने कई चुनोतिया थी शिच्छा में चुनोती थी द बिजली का नाम तक नहीं जानते हैं लोग ठीक से गाहों में डिवडी और दिया और लाल्टेन छोड़कर वह इस सरकार के आने के बाद पहले तो गाहों में से बिजली पहुंची अब हर घर तक बिजली पहुंच गई लबश्ट प्रत्सत विदृति करण हो चुका है उसी कि शाष करता है इस त्युक्ता की अफ्कि आफ्री सहता और कहा स्वास्त को क्या को कुई साफा मिली है जहां पर सवास्ता जास सवास्तां करत लूब कि उसको भी हमने द्हांता किया है कि एक तो लापनी स्वासत के फुले हैं कई NI सबसे बड़ी अस्पलता चिकत्सक करना मिल्णा इसने zaj नहीं मीलने बहर के पध्यार आनाges चाहते। कि और बिहार में चिकित्सक पैदा करने का प्रयास ही नहीं किया गा तो प्रिशी सरकार उने तो कोई मेडिकल कोलेज खोला ही नहीं था इस सरकार ने शुरू में शायद दजर अंदाज कर दिया अब तो मेडिकल कोलेज है धरले से खुल रहे हैं लेकि इनके प्रोड़क्ट आते आते और पांसाथ दसन लग जाएंगे तो क्वालिटी चिक्षा के भाव में हमारी चिक्षा प्रनादी पूरी तरह से कमजूर पड़ी हुई है बिहार की राजनिती बिहार की या देश की राजनिती है जहां पर जातिय समीकरन और मुला बहुत अपनाया जाता है आप भी ब्रामन भुम्यार और समाज को लेकर आगे बढ़ रहे हैं अपनी वेदेख हैं ये बात कर जगदारन सिंग ने हमसे बातचीत करते हुए कहा कि भुम्यार और ब्रामन को बर्गलाया गया आरजेडी से दूर किया गया हम पहले भी उनके थे आज भी अपने हैं उन्हें विचार करना है आप इसे परक्रिया और कैसे देख रहे हैं उनके बातों को कैसे देख रहे क्या सच में बर्गलाये घाएं मैं जैधा ऑब कि बड़ी जद करता हूं बड़े ही अच्छे आदमी हैं तो नहीं यह पहले हैं कि एदि फोटेस वीडियो कुछ भी उपलड़ तो आकर हमसे बात करें और दिखाए तो आप लोगों इसको प्रचारीत किया था तो आप उनको दिखा दीजिए कि बुरा बाल साफ हो रहा था हम क्या बताएंगे हमारे तो जहन बबस वही है कि डर के मारे बुरा बाल बाले पता नहीं कहां कहां भाग रहे थे और जितने नर स्वावर बुम्हारों में क्या कमी है हम तो समाज की निर्मार तन्यमातागों में से एक रहे हैं और लालू जी के आने के पहले तो हमने भीहार को ठीक से सजोकर रखाथा हमारे ही लोग यह नेतुत तो देते थे और अच्छा देक्ट देते ते तभी लालू जी जैसे लोड़कर नहीं देखिए हैं हम यह सवालमेरा जिस तरीके तुनोंने कहा कि भुम्यार-ब्रामन को बर गलाया गया और इसारा 20 पी की ओर था उनने कहा कि उन्हें दूर किया गया लुदि पहले उनकी थी आज भी उनकी है और हुझ नहीं और आज अज भी नहीं नहीं होगी अब पिछले ही चुनाव के समय क्या कहाता ते जस्वी जीने उसको उसी को दुरा के सूल देना मालूम चल जाएगा उन्हें साब कहता में इनकी जरुवत नहीं है तो वह सब बात हटा दीजे मैं उस पर कमेंट करके समय आपका खराब नहीं करूंगा आपका मतलब की बहुत म मेरा भी आपका भी है ब्रहिजान चेतना मंच के बारे में जरूर दोष्ट नहीं करूंगा हर दल्व को मैं उसी बात कर दोशी मानता हूं कि समाज को की उपक्षा हुई इसी कारण से समाज में बेचैनी है कुल बलाहट है और इस कुल बलाहट कई तरीके से दिखाई देया हम भारती नहीं है पहारी नहीं है करने ब्रहिँआ कई पर चया होते हैं वह वर समाज के गवारतर पर समध allora है समाज के लोगे जैसे च सिक्षा कच्षे वह अपने समाज के कमजोर लोगों को इसके बाते ब्यार के संदर्में ब्रमजलों के संदर में वसत्थ उसमें किसने से स्वास्त प्रसास्तिक कोई सुविदा हो रोजगार के जो मौके हो या मश्वरे हो उन सब के लिए समाज के की जो सक्षम लोग समाज के जरूरत मंदों की जरूरत पूरा करने का प्रयास करेंगे तो सरकार पर निर्भता घट जाएगी है अब देखिएगा जीडिपी का मुश्किल से एक चोथाई हिस्साई करके रूप में सरकारों के पास जाता है वो चाहे राज सरकार हो देश की सरकार हो बच्छास्त संसादन समाज के बात नहीं कर रहा हूं बार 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 टेकनोलोजी की बात करता हूं चुकि मैं कुछ टेकनोलोजी का विद्यारती रहा हूं समाज के माध्यम से कितनी जल्दी हम लोग इस आदन संपन ब्रमजनों को जोड़कर जरूरत मंत ब्रमजनों के पूरा करके स्वाइमान के रक्षा करें ताकि सरकार पर से निभड़ता हमारी अधिक सदिक कम हो जाए थोड़ी बंद मता तो रही जाएगी आखिर प्रसास्त करना चाहूंगा कि और भी जो साधन संपन ब्रमजन हैं वो किसी तरह से भी हमें संपर्क करें इसमें जुड़ने का प्रयास करें ब्रमजन चेतना मंच गैर राजनितिक संगठन है और वो देखने के लिए मिला था कुछ दिन पहले ही कारिक्रम हुआ जिसमें तमाम विविन दलों के जो लोग थे नेता थे वो पहुचे थे तो साब जाहिर हो रहा था कि गैर राजनितिक संगठन है मगर सवाल तब खड़ा हो गया जब जगदर इन सिंग ने ये कह दिया कि भुम्यार और ब्रामन को राज आर्जेडी से दूर किया गया है वरहाल सचीदर राज जी ने जिस तरीके से सरर और बेवाकी तरीके से अपनी राज दी है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो खूब लाइक करे खूब सेयर करे और अब तक आपने हमारे शैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तूरन सब्सक्राइब कर ले और में वसीम खान लाइप सिटीज बढ़ना